हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल पे welcome है। तो आज के इस वीडियो में हम class 10th mathematics chapter number 3 की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको हम करेंगे। ठीक है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि क्योंकि वो टर्म 1 का जो एग्ज़ाम है अभी प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता कि किसका एग्ज़ाम लेवल कैसा रहेगा, बट MCQ level पे जो क्वेश्चन होते हैं ना मैं वैसे ही करवा रहा हूँ। बट एक पर्सनल सजेशन आप लोगों से कि पूरा जो चैप्टर आप पढ़ लीजिएगा NCERT से, ठीक है, जो एज रिलेटेड प्रॉब्लम है, किसी भी टाइप का रिलेटेड प्रॉब्लम है ना, क्या पता कभी वो भी दे दे एग्जाम में, तो एकदम छोटे छोटे प्रॉब्लम नहीं करने आपको, पूरा चैप्टर प्रिपेयर करके जाना है। अगर पूरा चैप्टर आप प्रिपेयर करके रखोगे तो MCQ कहीं से भी आए आप आराम से कर सकते हैं। ठीक है, ये मेरी सजेशन है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी पूरा चैप्टर आप पढ़ लोगे, इन वीडियोस को देख लोगे, आप एग्जाम में फोड़ोगे, ये मेरे से लिख लो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि if the lines given by this and this, ये हमारी पहली लाइन है, ये हमारी दूसरी लाइन है, आर पैरेलल। ठीक है, तो तीन केस होते हैं, एक पैरेलल का केस होता है, एक इंटरसेक्टिंग लाइन का केस होता है, एक कोइंसिडेंट लाइन का केस होता है। इन तीन केस में से तो क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, ये मेरे से लिख लो कॉपी में 100%। ठीक है, 100% इस तीन टॉपिक में से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो पहला क्वेश्चन देखो, पूरा डिटेल में सॉल्यूशन करके आपको दिखा रहे हैं। तो गिवन लाइन में से देखो A1 कितना है 3, B1 कितना है 2k and C1 plus का 2 इधर क्या हो जाएगा माइनस का 2। A2 हमारे पास 2 है, B2 हमारे पास 5 है और C2 हमारे पास प्लस का 1 है। ठीक है, क्या बोला, फॉर पैरेलल लाइंस कंडीशन क्या होती है बच्चों, A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is not equal to C1 upon C2। ये पैरेलल की कंडीशन होती है। वैल्यू पुटअप करो, 3/2 2k by 5 और यहाँ पर माइनस के 2 अपॉन 1। ठीक है, k की वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों को इक्वल लेना पड़ेगा क्योंकि यही दो इक्वल हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो यहाँ से हो जाएगा 4k और यहाँ से हो जाएगा 5 3 15। सो k की वैल्यू आ जाएगी 15/4। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। ठीक, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
कह रहे हैं if 2x plus 3y equal to 12 and 3x minus 2y equal to 5, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। जस्ट इन दोनों इक्वेशन को क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है, ठीक है। सो इक्वेशन नंबर ये 1 है, ये इक्वेशन नंबर 2 है। इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो क्योंकि कोफिशिएंट इक्वल नहीं है। इधर इसमें 2 है तो इस वाले में 2 से मल्टीप्लाई करना होगा, यहाँ 3 है, एक्स को एलिमिनेट करने के लिए इधर 3 से मल्टीप्लाई कर दो। सॉल्विंग this 2, 3 दूनी 6x, 3 तिया 9y, 12 तिया 36, 6x, 2 दूनी 4y, 5 दूनी 10, ठीक है। सेम साइन होने पे माइनस करते हैं, माइनस करने पे साइन चेंज होता है। 9 और 4 क्या आ जाएगा 13y, और यहाँ से आ जाएगा क्या 26, 13 दूनी 26, ठीक है। सो y की वैल्यू कितनी आ गई 2। तो आप एक ऑप्शन लिखो यहाँ से, ये वाला तो नहीं आएगा, ये वाला भी नहीं आएगा, ये वाला भी नहीं आएगा, y की वैल्यू 2 इधर दिख रही हो तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आपको x की वैल्यू निकालने की भी जरूरत नहीं है, टाइम बचाओ जितना टाइम बच सकता है, बी स्मार्ट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका आराम से बन गया। अब ऐसे क्वेश्चन घुमा घुमा के देंगे आपको, बट आसान है। देखो पहला वाला इक्वेशन तो कोई दिक्कत नहीं है, ये वाला इक्वेशन एक्चुअली क्या है, x plus y 1 x plus y 5 2 10। अब इन दोनों इक्वेशन को क्या कर दो, सॉल्व कर दो, ऐड करने पे कैंसिल, 12 2 6 12, x की वैल्यू क्या आ गई 6। अब देखो x की वैल्यू 6 कहाँ कहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी सी वाला क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है कि ऐसे क्वेश्चंस को भी मैंने कराना सिखा रखा है ना, इसमें लीनियर इक्वेशन बनानी है तो बनाना पड़ता है, ठीक है। तो ये 4x या xy से डिवाइड कर देंगे ना, तो xy से डिवाइड करो, यहाँ से 3 हो जाएगा, x x cancel, y से y cancel, तो 4 upon y plus 6 upon x equals to 3, पहला इक्वेशन। और दूसरा इक्वेशन क्या हो जाएगा, 8y plus 9 upon x is equals to 5, ये सेकंड इक्वेशन हो जाएगा। हमें क्या करना होता है, इसके अपॉन में y है, इसके अपॉन में y है, तो 1 अपॉन वाई को हम a late करते हैं और 1 अपॉन एक्स को हम b late करते हैं। ये NCERT में पढ़ा रखा है। तो इक्वेशन में 1 ट्रांसफॉर्म होकर क्या हो जाएगी, 4a plus 6b equals to 3, और इक्वेशन सेकंड ट्रांसफॉर्म होकर हो जाएगी 8a plus 9b equals to 5, ठीक है। इक्वेशन नंबर ये 1, ये इक्वेशन नंबर 2 सॉल्व करोगे, देखो कोफिशिएंट इक्वल करना है, इसमें 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये सब आता होगा, चैप्टर अगर ढंग से नहीं पढ़ा है तो फिर नहीं बनेगा ना।
8a 12b 3 दूनी 6, और ये वाला तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा। माइनस करने पे साइन चेंज होते हैं, 12 में से 9 जो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 3b equals to 1, तो b की वैल्यू आ जाएगी 1/3। ठीक है, ये b आपने माना था 1 upon x equals to b माना है आपने, और उसकी वैल्यू कितनी है 3 है, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 3। अब देखो x की वैल्यू 3 कहाँ दिख रहा है, option number C is true. ठीक है, रखने की जरूरत नहीं, y इसको b की वैल्यू यहाँ रखोगे a की वैल्यू आएगा, कोई ज़रूरत ही नहीं है ये सब करने की। अब देखो b की वैल्यू x की वैल्यू 3 मिली है, कहाँ पे आ रही है, यहाँ आ रही है, तो ये सही हो जाएगा। फिर ये देखो ये वाला इक्वेशन इसको किस तरीके से लिखा गया है, ये चीज़ भी इसके इक्वल है और ये चीज़ भी इसके इक्वल है, √8 है, है ना, 8 8 8 की पावर ये है, तो 8 को लिख सकते हैं हम 2 की पावर 3, और रूट का मतलब होता है पावर में हाफ, तो ये हो जाएगा 2 की पावर 3/2। ठीक है, 3/2, ये 2 की power x plus y, compare कर देंगे क्योंकि बेस इक्वल है, तो x plus Y क्या हो जाएगा 3/2, यानी कि 2x plus 2y किसके इक्वल आ जाएगा 3 के। Equation number 1। Again x minus y same चीज़ है क्योंकि है ना, x minus Y 2 की पावर 3/2 हो जाएगा, इसको इसको ले लोगे इक्वल, तो 2x minus 2y किसके इक्वल आ जाएगा 3 के। ये इक्वेशन नंबर सेकंड आएगा। इन दोनों को सॉल्व करोगे, ऐड करने पे कैंसिल, 2 2 2 3, x की वैल्यू 3/2। देखो x की वैल्यू 3/2 कहाँ दिख रहा है, ये 3/2, हमें वैल्यू ऑफ y निकालना है। ठीक है, तो x मिला, वैल्यू ऑफ y निकालना है तो y की x की वैल्यू यहाँ रख दो, है ना, तो 3 उधर चला जाएगा। ठीक है, प्लस का 3 उधर चला जाएगा, 2y equals to 0, तो y की वैल्यू 0/2, यानी कि y की वैल्यू क्या आ जाएगी 0। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, 0। ठीक है, इस तरीके से आपको करना होगा। तो ये क्वेश्चन भी आपको आराम से, आपका आराम से बन जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला था, system k x minus y equal to 2 and 6x minus 2y equal to 3 a unique solution. Unique solution कब होता है बच्चों? जब इंटरसेक्ट करता है एक ही पॉइंट पर। जितने पॉइंट पर वो इंटरसेक्ट करता है ना, उतने ही सोल्यूशन होते हैं। यूनिक सोल्यूशन मतलब इकलौता सोल्यूशन, यानी कि इंटरसेक्टिंग वाली कंडीशन, यानी कि कौन सा कंडीशन लगेगा, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 वाली कंडीशन लगेगी। ठीक है, a1 कितना है k, a2 कितना है 6, b1 कितना है माइनस के 1, b2 कितना है माइनस के 2। ठीक है, 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, k 1 जा k, 3 1 जा 3। सो क्या होगा, k की वैल्यू 3 नहीं होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चुटकियों में होगा, चुटकियों में, बहुत ही इजी से क्वेश्चन है। क्या the system has unique solution, same type का क्वेश्चन है, वही यूनिक सोल्यूशन इंटरसेक्ट करता है और कंडीशन क्या होती है, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, है ना। a1 है x का कोएफिशिएंट 1, a2 है x का कोएफिशिएंट 2, b1 है माइनस के 2, b2 है k। ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा k 1 जा k, 2 2 जा 4 माइनस के, तो k की वैल्यू माइनस के 4 नहीं होनी चाहिए। अरे यार ये 3 था ना, मैंने 2 लिख दिया गाइस, ये 3 है तो 3 2 जा 6 हो जाएगा, माइनस के 6 नहीं होना चाहिए k की वैल्यू, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। कह रहे the system has no solution. No solution कब होता है? जब कभी इंटरसेक्ट ही नहीं होगा, पैरेलल की कंडीशन में नो सोल्यूशन होता है। जब दो लाइन कभी आपस में मिल ही नहीं रहेंगे, कभी इंटरसेक्ट ही नहीं होगा, तो उस केस में क्या होगा, नो सोल्यूशन। तो नो सोल्यूशन की कंडीशन क्या होती है, a1 upon a2 equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2। ठीक है, तो a1 कितना है, x का कोएफिशिएंट 1, a2 कितना है 5, b1 है 2 और b2 है k, c1 आपका प्लस का 3 इधर का माइनस का 3 एंड वो क्या है प्लस के 7। आपको k की वैल्यू निकालनी है, इन दोनों को लेना पड़ेगा। k 1 जा k, 5 2 जा 10, तो k की वैल्यू कितनी होगी, 10 होगी। अगला क्वेश्चन है, for what values of k do the equation represent two line intersecting at a unique point. मतलब इंटरसेक्टिंग एट यूनिक पॉइंट आपको मतलब k की वैल्यू निकालनी है, तो इंटरसेक्टिंग वाला पॉइंट कंडीशन क्या होता है, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2। a1 कितना है k, a2 कितना है 3, x का कोएफिशिएंट a1, इसका कोएफिशिएंट 3, y का कोएफिशिएंट पहला वाला माइनस के 2 एंड दूसरा वाला का क्या है 1। k 1 जा k, 2 3 6, तो k की वैल्यू -6 नहीं होनी चाहिए, all real values except -6, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आराम से बन गया। बाकी सभी चैप्टर मैंने करा रखे हैं, लिंक्स मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना बच्चों। अगला क्वेश्चन है the pair of equations किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रही है। तो देखो रेशियो लगाते हैं, a1 upon a2 check करो, a1 x का कोएफिशिएंट 1, इधर -3, ठीक है, b1 upon b2 निकालो, इधर है b1 2, इधर -6, 2 1 2 2 3 यानी कि ये तो इक्वल ही आ गए दोनों। अब c1 upon c2 भी निकालो, c1 कुछ है ही नहीं है ना, अच्छा c1 है तो सही 5 प्लस के 5 एंड दूसरा क्या है 1, तो क्लियरली पता चल रहा है। देखो पहले तो इक्वल है, a1 upon a2 b1 upon b2 equal है, but c1 upon c2 equal नहीं है। तो ये किसकी कंडीशन होती है, पैरेलल की। ठीक है, और पैरेलल में क्या होता है, कोई सोल्यूशन नहीं होता, नो सोल्यूशन। ठीक है, दो पैरेलल लाइंस में कभी आपस में इंटरसेक्ट नहीं करती है, इस वजह से कोई सोल्यूशन ही नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा आराम से। अगला क्वेश्चन है the pair of equation has, अब ये कैसा हुआ, ऐसा ही सेम टाइप का क्वेश्चन है, तो इसे आप खुद करो और मुझे कमेंट करके बताओ कि सर इसका आंसर क्या होगा। ठीक है बच्चों, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, देखते हैं कौन सा बच्चा सही आंसर देता है। कह रहे हैं if a pair of linear equation is consistent then their graph lines will be consistent. दो बार हो, दो टाइप में होता है, जब सोल्यूशन होगा तभी कंसिस्टेंट होता है। तो कंसिस्टेंट इस केस में होता है कब, इंटरसेक्टिंग लाइंस, इसमें भी कंसिस्टेंट होता है, और कंसिस्टेंट होता है कोइंसिडेंट लाइंस में, जब एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन जाती है, कोइंसिडेंट लाइन। ठीक है, तो इन दोनों ही केस में क्या होता है, कंसिस्टेंट होता है। जब जब सोल्यूशन पॉसिबल है, जब सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है, it means consistent. No solution के केस में इनकंसिस्टेंट। हाँ, कंसिस्टेंट कब होगा? <clears throat> If a pair of linear equation is consistent then their graph lines will be parallel, always consistent, always intersecting, intersecting और constant। इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है ना, जब आपका कंसिस्टेंट होगा तब।
अगला है if a pair of linear equation is inconsistent. Inconsistent कब होता है बच्चों? नो सॉल्यूशन में। पैरेलल के कंडीशन में आपका क्या होता है? इनकंसिस्टेंट, सॉल्यूशन पॉसिबल नहीं है, इनकंसिस्टेंट है ना। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा पैरेलल की कंडीशन में। इतना आसान है। अगला क्वेश्चन है the graph of the equation are two lines which किस चीज़ को प्रेजेंट कर रहे हैं। सो देखो रेशियो निकाल के चेक करते हैं। A1 है 6, A2 है 3, 3 2 ज़ा, ठीक है। B1 upon B2 निकालते हैं, B1 है -2, B2 है -1। सो देखो ये 2 ये भी आ गया। C1 upon C2 निकालो, C1 है आपका प्लस के 9 एंड C2 आपका है 12, 3 1 ज़ा 3, 3 3 ज़ा 9, 3 4 ज़ा 12। तो पहले दो इक्वल हैं, A1 upon A2 B1 upon B2 equal है, बट C1 upon C2 के इक्वल नहीं है। तो ये किस कंडीशन को प्रेजेंट करते हैं? पैरेलल। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, ये सब पढ़ा रखा है मैंने सब कुछ। फिर सबसे पूछा है कि किस चीज़ को प्रेजेंट कर रहा है ग्राफिकली, तो वही चेक करेंगे। A1 कितना है देखो डायरेक्ट, A1 है 2, A2 है एक्स का क्वेश्चन 1, तो ये आ गया 2। B1 upon B2, B1 है 3, B2 है माइनस के 2, 3 माइनस के 2। तो दोनों पहले A1 upon A2 जब B1 upon B2 के इक्वल नहीं होता है तो क्या होता है? इंटरसेक्टिंग लाइन होता है। ठीक है, intersecting exactly one point, option number sheet सही हो जाएगा आराम से। इतनी आसान आसान प्रॉब्लम है और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इतना हार्ड क्वेश्चन को भी नहीं आएगा। कह रहे हैं इनका ग्राफ किस चीज़ को प्रेजेंट करता है, वैसा ही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा यहाँ चेंज कर दिया आपके दिमाग के साथ खेलने के लिए। तो देखो A1 upon A2 5 upon 3, B1 upon B2 minus के 15 और यहाँ माइनस के 9, माइनस से माइनस कैंसिल, 3 5 3 3 9 3 5 15 है ना, 5 अपॉन 3 ये भी आ गया। फिर निकालो C1 upon C2, C1 है माइनस के 8, C2 है 24 बट्टा 5, 24, और ये जो बट्टे का 5 है ना, अच्छा ये कहाँ जाता है ऊपर, तो माइनस ये प्लस का है ना, इस तरह आके क्या हो जाएगा माइनस का, ठीक है, 8 3 24, तो तीनों इक्वल आ गए। Since a1 upon a2 b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, तीनों जब इक्वल आते हैं ना तो कोइंसिडेंट लाइन होती है, एक लाइन गई ऐसी, इसी के ऊपर दूसरी लाइन भी जाती है इनफाइनाइट पॉइंट पे टच करते हुए। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कोइंसिडेंट। कैसी लाइन है ये? कोइंसिडेंट लाइन है। अगला क्वेश्चन है, the pair of linear equation has a unique solution, मतलब इसको सॉल्व करना है, इन दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करो, इन दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करो और देखो कौन सा ऑप्शन ट्रू है, मुझे कमेंट करके बताओ कि सर ये ऑप्शन ट्रू है इसका। ठीक है बच्चों, शुरू हो जाओ, बहुत ईजी क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, if the pair of equation has no solution, जब नो सॉल्यूशन होता है तो क्या होता है? इनकंसिस्टेंट होता है। नो सॉल्यूशन में इनकंसिस्टेंट, सॉल्यूशन है तो कंसिस्टेंट, सीधी सी बात है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा the value of x and y satisfy the equation this and this are. ठीक है, मतलब इन दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करना है। अब आपके पास दो चॉइस है, इन दोनों इक्वेशनों को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करके यहाँ से आंसर देख लो, या फिर एक एक रख के देखो। ठीक है, ये x की वैल्यू है कि y की वैल्यू, कौन सा सॉल्व होता है। ठीक है, जैसे पहला ऑप्शन देख लो, x के प्लेस पे माइनस का 2 रखना है और y के प्लेस पे माइनस के 1 रखना है। जैसे इसी में देख लो, दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाइड करेगा ना, x के जगह पे रख देना माइनस के 2 और y के जगह पे रखना है माइनस के 1। लेफ्ट सॉल्व करके राइट आना चाहिए, तो ये आ जाएगा, देखो 31 दूनी 62 और ये नेगेटिव के 47, तो ये नेगेटिव आ रहा है, ये तो होगा नहीं। ठीक है, ये होगा नहीं, 15 लाना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर बी लेके देखो, 31 गुणा 2 और 47 माइनस के 1, 31 दूनी 62 47 माइनस का 12 में से 7 घटाएंगे तो आ जाएगा 5। ठीक है, हाँ ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये संतुष्ट कर रहा है, x के जगह पे 2 रखो और y की जगह पर 1, बायां पक्ष सरल करने पे दायां पक्ष मिल जा रहा है आपको, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ऑप्शन की मदद से चेक कर लो, क्या ज़रूरत है इतना लंबा चौड़ा सॉल्व करने की। अगला क्वेश्चन है, कह रहे हैं सॉल्यूशन आपको पता है कि क्या होगा, x1 की वैल्यू निकालनी है, x x1 के है, y y1 के, बस आपको घुमाने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब सिंपल वही है कि x की वैल्यू निकालनी है। इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दो, 2x plus 5y 12 है, कोफिशिएंट इक्वल करो तो 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, 2x 2y 2 3 6, minus करने पे साइन चेंज होता है, 5 में से 2 घटाएंगे 3y, यहाँ से 6, 3 दूनी 6, तो y की वैल्यू आ गई 2। y की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में रख दो तो x plus Y हमारे पास 3 था, x y की वैल्यू 2 आ गई, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी 1, x की वैल्यू क्या आ जाएगी 1। हो गया आराम से। कह रहे हैं the pair of linear equation do not have any solution, मतलब do not have any solution का मतलब क्या है, पैरेलल है, है ना। किस कौन सी कंडीशन है, पैरेलल। और पैरेलल की कंडीशन क्या होती है, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2। तो देखो a1 कितना है 3, a2 कितना है 6, b1 कितना है 5 एंड b2 कितना है k, c1 कितना है प्लस का 3 इधर के माइनस का 3 और प्लस का 8 इधर के माइनस का 8, ये दो आपस में बराबर हैं, ले लो 3 के 6 पंजे 30, 3 पंजा 0, तो k की वैल्यू कितनी आ गई 10। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, एग्जैक्टली 10 मिलेगी आपको। Infinitely many solution, infinitely many solution कब होता है, जब कोइंसिडेंट होता है। कोइंसिडेंट, एक लाइन ऐसी गई, इसी के ऊपर दूसरी लाइन ऐसी गई, इनफाइनाइट पॉइंट पे टच करते हुए। जब तीनों रेशियो इक्वल होते हैं तब क्या होता है, कोइंसिडेंट होता है। और इन में बहुत ही मैनी सोल्यूशन होते हैं। तो a1 कितना है 13, a2 कितना है 39, b1 k and b2 है 6, c1 minus के k and ये k plus 4 plus का इधर के क्या हो जाएगा माइनस का। बस इन दोनों के लो 13 कम 13 13 3 39, 1/3 k by 6, 3 कम 3 3 दूनी 6, k 1 जा के 2 1 जा 2, तो k की वैल्यू क्या आ जाएगी 2 आ जाएगी। आराम से हो गया। तो इस वाले क्वेश्चन को आपको खुद सॉल्व करना है, इसमें भी वैसे ही लॉजिक है इन्फिनाइटली मैनी सोल्यूशन के लिए। और कमेंट करके बताओ कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, ट्रू होगा।
ठीक है, तो ये भी वैसे यूनिक सोल्यूशन है, तो इसमें कंडीशन क्या लगाओगे, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, और आपको अपना आंसर देना है। ठीक है, इस क्वेश्चन में y1 की वैल्यू निकालनी है, मतलब दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करना है एलिमिनेशन मेथड से, और y की वैल्यू क्या आएगी आपको यहाँ से देख के बताना है। कमेंट करो, देखता हूँ कौन सा बच्चा सही आंसर देता है। एक इक्वेशन हमें ये दे रखी है, तो दूसरी इक्वेशन क्या हो सकती है वो आपको बतानी है, यानी कि डिपेंडेंट linear equations बतानी है कि दूसरी क्या होगी। एक इक्वेशन दे रखी है ना, तो डिपेंडेंट बनाने के लिए दोनों तरफ एक ही नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप देखो 10 10 मतलब डबल हुआ है, है ना, अगर 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो उधर 10x 14y equal to 4 हो जाएगा, तो माइनस के 10x plus के 14y, ये इधर आ जाएगा माइनस के 4 इक्वल टू 0। तो माइनस के 10x plus के 14y plus के 4, ये ऑप्शन नहीं है, है ना। फिर देखो माइनस के 10x plus के 14y, अब अगर माइनस से मल्टीप्लाई कर दोगे 10x minus के 14y और ये प्लस के 4, ये ऑप्शन भी हो सकता है, है ना, और ये प्लस का 4 इधर के माइनस का भी हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, ये इसका डिपेंडेंट linear equation आ जाएगा। कह रहे हैं for what value of k will system of linear equation have no solution. No solution के लिए क्या होता है, पैरेलल की कंडीशन, पैरेलल की कंडीशन है ना, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2। तो a1 कितना है हमारे पास 3 एंड a2 कितना है, x का कोएफिशिएंट है ना 2k minus 1, b1 y का कोएफिशिएंट 1 and b2 k minus 1, c1 कितना है प्लस का 1 इधर के क्या हो जाएगा माइनस के 1 एंड ये प्लस का इधर के क्या हो जाएगा माइनस का। तो इन दोनों को इक्वल ले लो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, 2k minus 1 3k minus 3, k को एक तरफ लाओ, प्लस का इधर के माइनस का हो गया, 3 में से 1 2, तो k की वैल्यू कितनी आ गई 2। ठीक है, k की वैल्यू कितनी आ गई 2 आ गई। अगला क्वेश्चन है, if the lines this and this are parallel then the value of k। Parallel के लिए कंडीशन क्या होती है, a1 upon a2 b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2। इस कंडीशन को लगाओ, सॉल्व करो और मुझे इसका आंसर कमेंट करके बताओ कि सर ये ऑप्शन ट्रू है। हो जाएगा, है ना, करके बताओ।
कह रहे हैं the pair of equation, दो पेयर ऑफ इक्वेशन है, दो सोल्यूशन के बने हैं, y equal to 0 दे रखा है और y equal to -7 दे रखा है, तो कितने सोल्यूशन पॉसिबल है? टू सोल्यूशन, दो दे रखा है तो दो ही तो पॉसिबल होगा। तो इस तरीके से जो इंपॉर्टेंट MCQs थे वो मैंने आपको करवा दिए। चैप्टर 3 में ज़्यादा MCQs बनते नहीं है क्योंकि सब्जेक्टिव प्रॉब्लम इसमें ज़्यादा है, MCQs problems कम है। तो छोटे मोटे जो क्वेश्चन हैं ना बच्चों, छोटे मोटे जो क्वेश्चन हैं उनको आप खुद से प्रैक्टिस करना, हो जाएगा, ठीक है। क्या पता छोटे मोटे जो आपके किसी चीज़ से कंडीशन बेस्ड जो प्रॉब्लम है वो आ जाए MCQs में, तो तैयारी करके जाना है हमें एग्जाम में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हर जगह शेयर करें। चैप्टर 4 भी जल्द ला दूंगा, बाकी चैप्टर करा रखे हैं, लिंक्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन पे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे अपना प्यार देने के लिए इसे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें। जय हिंद, अपना ख्याल रखें।